एकदम सॉफ्ट मॉमोस बनके तयार हो गया है और मैं आपको बताती चलू कि यहां पर मैंने मॉमोस की एक बहुत ही स्वाधिस चटनी जो खास करके डाजलिंग में जो चटनी बनाते है ना मैंने सिम उसी तरह की मॉमोस की चटनी बनाई है और सारे सीक्रेट्स भी इस वीडि दिया है नमक आपको क्या करना है थोड़ा थोड़ा पानी इस्तिमाल करके एक सो डो तयार करना है आटे की आपको ध्यान रखना चाहिए कि ना ज्यादा हाड हो और ना ज्यादा सॉफ्ट बिल्कुल एक तरह का डो होना चाहिए मतलब मीडियम सॉफ्ट और मीडियम हाट इ इसे ढब कर दो लगाने के बाद अप धब कर रेस्ट करने के लिए छोड़ दीजें 15 मेंट के लिए तब तक हम चटने का काम कर लेते हैं यहां मैंने कराही में पानी उबाल लिया है और उबले पानी मैंने इस तरह से टमाटर को काट के डाल दिया जब आपको लगने लगे कि टमाटर सॉफ्ट होने लगे या फिर उनके स्किन नहें बाहर आने लगे हैं मतलब मैं आपको दिखाती हुग डिखाते हुए कि कैसा होना चाहिए यह देखे यह इटमाटर नह बिल्कुल सॉफ्ट हो चुका है और जब मैं इसके स्किन हटाऊंगे तो बहुत इजली हट तो जब आप टमाटर को घरम करोगे अच्छे से सॉफ्ट कर लोगे ना तो इसकी स्कीन बहुत इजली बहुत ही अराम से हट जाती है पर ध्यान रहे कि आपके हाथ ना जले अप ध्यान से करेगा और इसका प्यूरे बना लेना है तो अब मेरे पास तो तीन सब्जियां है जै आप चाहे तो अलग से पनीर भी डाल सकते तो इन सारे सब्जियों को मैं मुझे बहुत बारीक ग्रेट करना है तो मैंने एक चॉपर का यूज किया है चॉपर का यूज किया है अनल सब्जिया फटा-फट चॉप्ड हो जाती है तो अगर आपको भी बहुत बारीक मतलब चॉपर का यूज कर लिजेगा और यहां मैं थोड़ा सा लैसुन भी ले रही हूं इसी मॉमोज की फिलिंग्स का स्टफिंग के लिए मैं यह लैसुन यूज करें तो मैंने कड़ाई को गरम कर लिया उसमें लिए दो चमच तेल कटी भी लैसुन डाल लिया और यह सबजिय को हमें तेज आज पर भूनना है ताकि सब्जिया पानी ना चोड़े और यहां मैं थोड़ा सा पनीर भी एड़ कर रही हूं मॉमोज में पनीर बहुत अच्छा लगता है तो अगर आपके पास पनीर है तो आप एड़ कर लिजे अधर्वाइस इतना तक भी काफी है और करें ना करेंज वर्ण मीढार को घृत वर्ण टेस्टी दाज्लिंग वाँ जट्नी बननाने की सांखी है यहां मैंने यह जो फार प्यृ डाल होने तक नूट इस में नमक डाल दिगा पर वह जरू यह की कि अलच सी मारता तो ऩो थलने के चांसे बत्तर है तो इस यह यह ल देखोगे तो यह बिल्कुल अच्छे से गाड़ा हो चुका होगा यह देखिए ऐसा हो गया है तो यह चटनी ऐसी हो जाती है बिल्कुल इसका perfect consistency हो चुका है as a chutney तो यहां मेरा डो जो है वह भी बिल्कुल soft हो चुका है और अब मैं क्या करूँगी इसे इस तरह से आप लंबा लंबा कर लिजेगा और उसके बड़ाबर equal pieces कर लिजे equal pieces करने के बाद आप इसे आपको पतला बेलना है तो थोड़ा सा सूखा आटा लेकर जैसे हम रोटी बेलते हैं बिल्कुल छोटे-छोटे लोई होनी चाहिए उस तरह से हमें इसे गोल या कोवल सेब में जैसे आपको मनू उस तरह से बेल लीजिए और यहां मैंने ले लिया है थोड़ी से स्टफिंग उसमें मैं डालती है थोड़ा सा सॉल्ट क्यों कि पहले से सॉल्ट डालती न तो स्टफिंग पानी छोड़ देती तो फिर क्या होता न अच्छा नहीं बनता है वो क्या करते हैं डो को गला देते हैं तो स्टफिंग को अच्छे से नमक डाल कर आप मिक्स करिए और जितना आपको स्टफिंग डालना है उतना अराम से डालिए और इस तरह से आप एक साइट को पकड़ कर इस तरह से फोल्ड कर लीजिए दोनों को अच्छे से दबा तो यह एक ट्रेंगल सेप का शेप तियार हो जाएगा तो इसे आपको अच्छे से चिपकाना है ताकि खुले नहीं वैसे यह खुलते नहीं है यह चिपकी जाते हैं बहुत अच्छा से तो यह मैंने यहां पर दूसरा लोई ले लिया और मैं आपको यहां पर चाल पाच तरह करके फोल्डिंग सिखाऊंगे कैसे आप मुमज को अलग अलग तरीकों से फोल्ड कर सकते तो यहां भी मैंने इसे पतला बेल लिया है और बेलने के बाद जितनी मुझे फिलिंग्स चाहिए उतना मैंने डाल लिया और यह इसको हमें इस तरह से मी सरकल के से पहले आप इसे कर लिजे फोल्ड और अच्छे से दबा कर कोनों को और दोनों साइट्स को अच्छे से मिला लिजे इस तरह से और मिलाने के बाद इसे भी चिपका दीजे तो यह एक अलग तरह का मुमोज का शेप तयार हो गया है न सारे से कितने इजी इजी है और यह चुटकियों की सब्सक्राइब में प्रकूंब करकर दिखाती है इस तरह से चिल्डें शिपकाते चाहिए ठीचopers को नहीं यह देखिए आप मैं आपको एक और फोल्ड सिखाती हो तो यहां उसी तरह से चुट्कियों की मदद से फोल्ड करते जाना है और इस बादा सबको हमें मतलब जितना भी फोल्ड है जितना फोल्ड हो सके उतना फोल्ड आप करते जाए और करके लास्ट में इन सारे मुहों को एक साथ पकड़ के चिपका के उसके मुह को एज़ पोटली यह पोटली वाला मुमोज हो गया एज़ पोटली हमें बना कर तयार कर लेना अब एक होड नया शेप इसे भी उसी तरह से सेमी सरकल से फोल्ड कर लीजिए और इसे नहीं मैं गुजिया वाला शेप दोंगी तो गुजिया वाला शेप न जब ममी बच्पन में गुजिया बनाती थी ना तो हम भी मिलकर इसी तरह से फोल्ड कर देते हैं ममी सिखाती थी कि यह तो चुटकियों की बनाती है इसे ऐसे फोल्ड करते जाओ करते जाओ बिल्कुल थोड़ा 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 पर और आप देखो यह भी बिल्कुल उस तरह से बनकर मैंने इसे तयार कर दिया मतलब गुजिया की तरह से तो यह गुजिया वाला मोमोज है यह देखो तो यहां मैंने सारे मोमोज को मुझे यतने बनानें तो कोके त्यार कर लिया है और movog बनाने इस तरह का diva बनाने नहीं स्टिंबर लेडी दे लिए उसे थुरा पीजिक से करलीजे वैसे नहीं भी करो कि तब भी नहीं baik कि कि मूदस से बन्दान में नहीं तो फिर भी आपका तो थोड़ा चीपता नहींfeld मुहमोस को रख दीजिए और मुहमोस का बरतन है मतलब जो साचा है उसमें आपको डालना है एक गलास पानी और पानी डालने के बाद ही आप इसको डाल इए गाइगा इस प्लेट को उसके अंदर क्योंकि यह बाप से बनते हैं तो पानी को उनुक्त बहुत ज़रूरी है पान पर मॉमोज रेडी है सर्फ करने के लिए मैं आपको बताते चलो कि मॉमोज गरमा गरम ही अच्छे लगते है तो जब आपको खाना हो उससे महाँ फोल्डिंग करके मॉमोज को डिफ लिजर में डखते या करूए और जब खाना हो न तब उसे स्टीम करके तब खाया करे तब ज्यादा मज़ा आता है तो वीडियो कैसे लगा मुझे जरूर बताएगा लाइक जरूर कर देज़ेगा चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेज़ेगा थेंक यू